दोस्तों, बिल्कुल सही कहा जाता है कि जब आप किसी ना किसी गलत काम में फंस जाते हैं और लगातार उस गलत काम को अंजाम देने लग जाते हैं तो कभी ना कभी आपको उसका फल ज़रूर मिलेगा, आपको उसका नतीजा ज़रूर देखने को मिलेगा और वही इस वक्त इजराइल के साथ हो रहा है दोस्तों। क्या सोचा था इजराइल ने कि इजराइल जो गजा में कर रहा है, गजा के नागरिकों के साथ कर रहा है, फिलिस्तीनियों के साथ कर रहा है, क्या उसको उसका भुगतान नहीं करना पड़ेगा? और अगर ये सोचा था दोस्तों इजराइल ने, तो इजराइल अभी तक बहुत बड़ी गलतफहमी में था, जिस जिस गलतफहमी को कई देश दूर करते नज़र आ रहे हैं। कभी ब्रिटेन के आ, सरकार जो है ब्रिटेन की, वो ये फैसला लेती है कि भाई जो वेस्ट बैंक में रहने वाले इजरायली सेटलर्स हैं उनको वीजा नहीं दिया जाएगा, तो कभी इजरायली कंपनियों पर इस कदर गाज गिरती है कि पूरी दुनिया भर में थू थू होती है दोस्तों इजरायली कंपनियों की। इजरायली कंपनियों को अब बड़े बड़े देशों में आयोजित होने वाले समारोह, आयोजित होने वाले कार्यक्रम, आयोजित होने वाले ट्रेड या कह सकते हैं आपकी मेले में शामिल नहीं होने दिया जा रहा है दोस्तों। जी हाँ, शामिल नहीं होने दिया जा रहा है। खुलेआम कह दिया जा रहा है कि दुनिया भर की तमाम कंपनीज उस मेले में शामिल हो सकती हैं, लेकिन सिवाय इजरायली कंपनियों के, यानी इजरायली कंपनियाँ उस मेले का हिस्सा नहीं बनेंगी। अब ये किस देश की मैं बात कर रही हूँ दोस्तों, ये जानकर भी आपको हैरानी होगी, क्योंकि ज्यादा आबादी वाला देश नहीं है दोस्तों, बहुत कम आबादी वाला देश है, लेकिन वो भी इजराइल की आँख में आँख मिलाकर उसे चेतावनी दे रहा है। ना सिर्फ़ चेतावनी दे रहा है बल्कि उसको पूरी दुनिया के सामने शर्मसार कर रहा है। वो देश कौन सा है जिसने इजराइल को सबके सामने बेइज्जत कर दिया है, ये कह के कि आपकी कंपनियाँ हमारे देश में इस कार्यक्रम में शामिल नहीं होंगी। मैं आपको इस खबर में बताऊँगी दोस्तों उस देश का नाम क्या है। आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं दी कंटाप। दोस्तों, चिली साउथ अमेरिका का एक वो देश जो शुरुआत से लेकर अब तक इजराइल का विरोध करता आ रहा है गजा में चल रही जंग को लेकर। हमास का नाम ले लेकर इजराइल जिस तरीके से फिलिस्तीनियों को मौत के घाट उतार रहा है, फिलिस्तीनियों को खत्म करना चाह रहा है दोस्तों, वो एथनिक क्लेंजिंग, वो जनसंहार जो लगातार इजराइल की तरफ से किया जा रहा है, उस पर अब कई देशों ने ना सिर्फ प्रतिक्रिया देनी शुरू कर दी है बल्कि फैसले लेने शुरू कर दिए हैं, और ये फैसले बहुत कड़े फैसले हैं दोस्तों अगर इजराइल के लिहाज से देखा जाए तो। अब ये चिली ने क्या फैसला लिया है बिना देर के बता देते हैं आपको। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त वो खबर है दोस्तों जिसका कहना है कि दो करोड़ से कम आबादी वाले देश ने इजराइल को एरोस्पेस में बड़ा झटका दिया है। दोस्तों, एक कार्यक्रम या आप कह सकते हैं कि एक मेला आयोजित होने वाला है चिली में, और ये जो मेला होगा ये आयोजित होगा। अगर मैं इस मेले की बात करूं तो 9 से 14 अप्रैल तक ये मेला आयोजित होगा। ये जो मेला है दोस्तों, ये चिली के सैंटियागो में आर्टुरो मेरिनो बेनिटेज एयरपोर्ट है, उस पर ये आयोजित होने वाला है। और दुनिया भर से दर्जनों एयर कंपनियां, दर्जनों एरोस्पेस से जुड़ी कंपनियां इस पूरे कार्यक्रम में, इस मेले में शामिल होंगी। ये जो मेला है दोस्तों, ये अंतर्राष्ट्रीय वायु और अंतरिक्ष मेला है। F I D A E, F I D A E इस मेले को आयोजित कर रहा है। F I D A E के बारे में अगर बात की जाए दोस्तों, तो इसके द्वारा ये जो मेला आयोजित हो रहा है, अगर आप इसके बारे में बात करेंगे तो चिली सरकार ने फैसला लिया है कि 9 से 14 अप्रैल के बीच आयोजित होने वाले अंतर्राष्ट्रीय वायु और अंतरिक्ष मेले यानी कि एफ I D A E में इस बार इजरायली कंपनियों की भागीदारी नहीं होगी। जी हां, इजरायली कंपनियां इस मेले में भागीदार नहीं हो पाएंगी, इस मेले में शामिल नहीं हो पाएंगी। इस कदम के पीछे चिली सरकार ने कोई वजह क्लियर नहीं की है, साफ पुष्टि नहीं की है कि आखिर क्यों इजरायली कंपनियों को इस मेले से नदारद रखा जा रहा है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी वजह दोस्तों गजा को बताया जा रहा है। गजा इसमें सबसे बड़ी, सबसे अहम वजह बताई जा रही है, क्योंकि गजा में जिस तरीके से इजराइल ने कत्लेआम मचाया हुआ है दोस्तों, उसके बाद कई देश इजराइल के खिलाफ एक्शन लेना शुरू कर चुके हैं और अब इस फैसले के बाद चिली भी उन देशों में शामिल हो गया है जिसने साफ सीधे तौर पर यह कह दिया है कि इस एरोस्पेस मेले में इजराइल की कंपनियां शामिल नहीं होंगी। दोस्तों, इसको, इस पूरे फैसले को इजराइल के विरोध के तौर पर देखा जा रहा है। गजा में जो उसने किया हुआ है, अभी फिलहाल जो उसने जारी रख रखा है दोस्तों, उसके विरोध में इसे सबसे बड़ा कदम बताया जा रहा है चिली सरकार की तरफ से। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगी कि ये संभावना आखिर क्यों जताई जा रही है कि चिली सरकार ने ये कदम गजा को लेकर ही उठाया होगा, कोई और भी तो वजह हो सकती है। तो ऐसा नहीं है दोस्तों कि कोई और वजह होगी, वजह यही हो सकती है। इसकी पूरी पूरी संभावना इसलिए जताई जा रही है क्योंकि चिली वो सरकार है, दो करोड़ से कम आबादी वाला वो देश है जिसने इजराइल के खिलाफ तब भी मोर्चा खोला था जब इजराइल ने इस जंग को शुरुआत किया, इस जंग की शुरुआत की थी दोस्तों। हमास द्वारा इजराइल के ऊपर हमला किया गया और बदले में इजराइल ने हमास के खात्मे का हवाला करते करते तकरीबन उनतीस हजार से ज्यादा फिलिस्तीनियों को मौत के घाट उतार दिया दोस्तों। वहां की हालत बद से बदतर कर दी, पूरे के पूरे गजा को खंडहर में तब्दील कर दिया, हर ओर मलबा ही मलबा फैला दिया दोस्तों। इस वक्त वहां की जनता जिस हालात में रहने के लिए मजबूर है, भगवान ना करे वैसा दिन कभी किसी को देखना पड़े, लेकिन वो लोग सह रहे हैं, वो इस वक्त उस स्थिति में है। इजराइल को बार बार चेताया जा रहा है, बार बार उससे कहा जा रहा है कि अब ये युद्ध रुक जाना चाहिए, क्योंकि जितना तुम्हें करना था तुम कर चुके हो, निर्दोष लोगों को मौत के घाट उतार चुके हो।
जहां जहां फिलिस्तीनियों की संख्या ज्यादा है दोस्तों, वहां वहां गजा में हो, चाहे वेस्ट बैंक में हो, चाहे दूसरे कई इलाके हो, वहां वहां हमास का हवाला देते हुए इजराइल ने हमले किए। और हमले में क्या हुआ, कई सैकड़ों हजारों की तादाद में फिलिस्तीनी लोग मारे गए दोस्तों। तो चिली वो देश है दोस्तों जहां पर तकरीबन समझ लीजिए कि पांच लाख के करीब में फिलिस्तीनी मूल प्रवासी जो हैं वो रहते हैं। अब इतनी भारी तादाद में जहां पर फिलिस्तीनियों की संख्या है, जाहिर सी बात है कि जो हो रहा है गजा में फिलिस्तीनियों के साथ खासकर जो हो रहा है, उस पर चिली का नाराजगी जताना या इजराइल के खिलाफ मोर्चा खोलना ही लाजमी है दोस्तों। वहां के लोग वहां समझिए कि कितनी भारी तादाद में, कितनी भारी संख्या में फिलिस्तीनी नागरिक वहां रह रहे हैं, फिलिस्तीनी मूल प्रवासी जो है वहां पर रह रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि वहां से जो फैसला आया है वो जाहिर है। अब ऐसे में इजराइल ने इस पर प्रतिक्रिया दी है और उसने ये कहा है कि चिली ने जो किया है या चिली ने जो फैसला लिया है, चिली सरकार ने, हम ये नहीं कह सकते कि हम इजराइल के प्रति इस रवैये से आश्चर्यचकित हैं, यानी हम शॉक्ड नहीं है इस रवैये से। ये इजराइल का कहना है दोस्तों। इजराइल की सरकार ने ये कहा है, माफ की जगह इजराइल के राजदूत ने ये कहा है। इजराइल के राजदूत है गिल आर्टजेली, इन्होंने एएफपी को बताया कि सरकार ने उनसे एफआईडीएई के बारे में संपर्क नहीं किया है। साथ ही वो ये भी कहते हैं कि ये ऐसा फैसला नहीं है जिससे कि हम शॉक्ड हो पाए। जाहिर सी बात है दोस्तों कि इजराइल क्यों शॉक्ड होगा, इजराइल को कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। वो दर्जनों सैकड़ों फिलिस्तीनियों को मौत के घाट हर रोज उतार रहा है, उसे वाकई में शायद अब फर्क पड़ना बंद हो गया है। मैंने आपको कुछ समय पहले एक खबर दिखाई थी जिसमें आपको ये बताया था दोस्तों कि इजराइल की जनता का ये मानना है, एक सर्वे में सामने आया, इजराइल चैनल 13 का ये सर्वे था जिसमें ये पता लगाया गया कि क्या इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू जानबूझकर अपनी सत्ता की कुर्सी पर बने रहने के लिए इस जंग को आगे बढ़ा रहे हैं। इस पूरे सवाल के पक्ष में तिरपन प्रतिशत लोगों ने हामी भरी थी। जी हाँ, पैंतीस प्रतिशत लोग ऐसे थे जो ऐसा मानते थे कि ये सब कुछ अपनी फतेह के लिए इजराइल की सरकार कर रही है, अपनी जीत के लिए इजराइल की सरकार कर रही है, जबकि बाकी के तिरपन प्रतिशत लोग ये मानते हैं कि इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू अपनी कुर्सी के मोह में इजराइल की जंग को, इजराइल और हमास की जंग को आगे बढ़ा रहे हैं, जबकि उससे कोई फायदा नहीं है, ना हमारे बंधक हमको वापस मिले और दूसरी बात निर्दोष लोगों को मौत के घाट तो उतारा जा ही रहा है। तो आप इसी से समझ सकते हैं कि जिस देश की जनता ये कह रही हो कि इजराइल के प्रधानमंत्री अपनी कुर्सी के मोह में सब कुछ कर रहे हैं, उस देश को क्या ही फर्क पड़ेगा अगर कोई देश की सरकार उनकी कंपनियों को अपने देश में आने से रोक दे तो। हालाँकि बहुत बेइज्जती वाली बात है दोस्तों, पूरी दुनिया में थूथू होने वाली बात है, किरकिरी होने वाली बात है, लेकिन आप ये समझ सकते हैं कि ये जो घमंड है ना इजराइल का, ये हो सकता है बहुत जल्द टूटे। अभी तो फ़िलहाल नज़र नहीं आ रहा है ऐसा कि टूटेगा, लेकिन बहुत जल्द टूट सकता है दोस्तों, क्योंकि जिस तरीके के हालात इजराइल में लगातार बनते चले जा रहे हैं युद्ध की वजह से, चाहे वो आर्थिक मंदी हो, इकोनॉमी का डाउन होना हो, या इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू पर सैकड़ों केस हो, ऐसे में ये पूरी तरीके से लाजमी है कि आगे आने वाले दिनों में पूरा जवाब ज़रूर मिलेगा जो जो किया जा रहा है फलस्तीनियों के साथ। अभी फ़िलहाल अगर इस खबर की बात की जाएगी तो चौंकाने वाली है। बेशक इजराइल इसे नकार रहा हो कि चौंकाने वाला कुछ नहीं है, शॉक्ड होने वाला कुछ नहीं है, लेकिन ये चौंकाने वाला है दोस्तों। देखिए, अरब देशों के बाद चिली में सबसे ज़्यादा फिलिस्तीनी प्रवासी रहते हैं। चिली में पाँच लाख फिलिस्तीनी मूल के नागरिक मौजूद हैं। गजा में इजरायली के हम, इजराइल के हमलों के बाद चिली ने इजराइल का कड़ा विरोध जताया था और गजा पर कार्यवाही को सामूहिक सजा भी बताया था दोस्तों। अंत में चिली के विदेश मंत्रालय ने बयान दिया था कि चिली इन सैन्य अभियानों की कड़ी निंदा करता है और बड़ी चिंता के साथ इसको देखता है। इसके अलावा गजा में नागरिकों पर इजराइल के हमलों को सामूहिक दंड बताया था उसने, चिली ने। क्रिमिनल कोर्ट में इजराइल के वॉर क्राइम को लेकर जांच का आह्वान करने वाले देशों में भी चिली जो है, चिली इंटरनेशनल वो शामिल था। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ़ जस्टिस में जब, जब मामला गया था दोस्तों, तो आप समझ सकते हैं इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में जब मामला गया था तो इजराइल के वॉर क्राइम को लेकर जांच का आह्वान करने वाले देशों में चिली शामिल था। तो इसी से समझा जा सकता है कि चिली ने जो फैसला लिया है, चिली ने जो कदम उठाया है, वो क्यों उठाया होगा, किस वजह से उठाया होगा। दोस्तों, चिली के इस पूरे फैसले पर, इस पूरे फैसले पर आपकी राय क्या है? आप इस फैसले को कैसे देखते हैं? साथ ही इजराइल के खिलाफ जो चिली ने सख्त कदम उठाया है, इसे आप सही मानते हैं या गलत मानते हैं? अपनी राय आप जो भी सोचते हैं कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।